So hello friends, welcome back to Apna College. तो आज जो हम टॉपिक देखने वाले हैं उसका नाम है Fermat's Little Theorem, और हम इसके बाद देखेंगे विल्सन थ्योरम के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं Fermat's Little Theorem क्या होता है। तो Fermat's Little Theorem कहता है कि अगर p एक प्राइम नंबर है तो कोई भी एक इंटीजर a के लिए a to the power p minus a एक इंटीजर मल्टीपल होगा p का, यानी कि a to the power p is congruent to a mod p, यानी कि आप a to the power p का मॉड लेते रहोगे p के रिस्पेक्ट में तो आपके पास आंसर आ जाएगा a। And अगर a is not divisible by p, यानी कि a is not divisible by p अगर स्टेटमेंट ट्रू होती है तो उस केस में a से a cancel हो जाएगा। तो Fermat's Little Theorem इक्विवेलेंट हो जाएगी स्टेटमेंट के कि a to the power p minus one is an integer multiple of p, या फिर a to the power p minus one का आप मॉड लेते रहोगे p के रिस्पेक्ट में तो आपको जो रिमाइंडर मिलने वाला है that is one. तो इसके अब एप्लीकेशंस देखते हैं Fermat Little Theorem की। तो सबसे ज़्यादा ये यूज़ में आता है मॉडुलो इनवर्स निकालने के लिए। तो मॉडुलो इनवर्स निकालने के लिए अभी आपने देखा a to the power p minus one is congruent to one mod p। तो अगर आप a inverse से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दोगे तो a to the power p minus two is congruent to a inverse mod p। तो मतलब कि अगर आपने एक नंबर लिया a, power में चढ़ा दिया p minus two and उसका मॉडुलो ले लिया p से, तो आपके पास a inverse आ जाएगा, यानी कि मॉडुलो इनवर्स आ जाएगा। मॉडुलो इनवर्स की बात हो रही है p के रिस्पेक्ट में। तो अगर आपको किसी भी नंबर का मॉडुलो इनवर्स चाहिए p के रिस्पेक्ट में तो आप क्या करोगे, उस नंबर को p minus two to the power raise कर दोगे एंड उसका मॉडुलो ले लोगे p से एंड आपके पास आ जाएगा a inverse. यहाँ पे जब आपको एक्सपोनेंशिएशन यूज़ करना होगा तो आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बाइनरी एक्सपोनेंशिएशन भी यूज़ कर लोगे तो लॉग एन में हो जाएगा। तो बाइनरी एक्सपोनेंशिएशन में क्या होता था, अगर a to the power even है तो उसके हाफ का रिजल्ट कैलकुलेट करके उसका स्क्वायर रिटर्न कर दोगे एंड ऑड के केस में a times उसकी इवन पावर हो जाएगी। और क्या इसकी एप्लीकेशन होती है, अगर आपको मैं बोलूँ a by b को आपको मॉड m calculate करना है, यानी कि a by b पहले डिवाइड किया फिर उनका मॉडुलो लिया, तो इस केस में भी अगर आपको b ऊपर लेके जाना है तो यानी कि b का मॉडुलो इनवर्स चाहिए m के रिस्पेक्ट में, तो जब अगर ऐसी कहीं कैलकुलेशन दिख रही हो तो मॉडुलो की जो प्रॉपर्टी होती है उसको, उसके लिए हमें मॉडुलो इनवर्स चाहिए होता है। तो ये जो मॉडुलो इनवर्स होगा b के, b का, ये भी हम Fermat Little Theorem से निकाल सकते हैं बहुत आसानी से। अब हम देखते हैं अगर N C R mod P निकालना हो आपको किसी क्वेश्चन में, ये भी काफ़ी जगह पूछा जाता है। तो एन सी आर क्या होता है, n factorial divided by n minus r factorial divide by r factorial. तो अगर तो p बड़ा है n से, इसमें दो केसेस बनेंगे, p बड़ा है n से एंड p छोटा है n से। तो अगर p बड़ा है तो आप क्या करो, पहले फैक्टोरियल्स निकाल लो सबके मॉडुलो लेते लेते, क्योंकि फैक्टोरियल्स तो बहुत जल्दी एक्सीड कर जाएंगे हमारे इंटीजर या लॉन्ग लॉन्ग की रेंज से, तो आप साथ में मॉडुलो लेते रहो एंड इन सब के आपने फैक्टोरियल्स पहले ही प्री कैलकुलेट कर लिए पी के साथ मॉडुलो लेते लेते। तो आपको करना क्या है, फैक्टोरियल ऑफ एन का modulo with respect to p into mod inverse of factorial of r mod p into modulo inverse of factorial of n minus r mod p, and इस पूरे का फिर दोबारा मॉड ले लेना है। तो मॉडुलो इनवर्स यहाँ पे यूज हो रहा होगा एंड मॉडुलो इनवर्स फिर आप Fermat Little theorem से निकाल लेना फटाफट, वो तो बाइनरी एक्सपोनेंशिएशन यूज करके लॉग एन में ही निकल जाएगा। तो यहाँ पे जब मैं लॉग एन बोल रहा हूँ बाइनरी एक्सपोनेंशिएशन, तो मेरा मतलब है लॉग पी, क्योंकि पावर में होगा तो पावर का लॉग होता है, तो लॉग पी में निकल जाएगा। अब दूसरा केस अगर हम देखें कि if p is less than n, क्या उस केस में हम ये तरीका यूज़ कर पाएंगे कि हमने क्या करा, प्री कैलकुलेट कर लिया factorials using modulo p and उसके बाद factorial of n into modulo inverse of factorial of r into modulo inverse of factorial n minus r. तो क्या इस केस में हम ऐसा कर सकते हैं या नहीं, तो वो बताओ। तो इस केस में ऐसा हम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जब हमने फैक्टोरियल ऑफ एन निकाला तो फैक्टोरियल ऑफ एन में पहले से ही पी प्रेजेंट होगा, यानी कि one into two into three dot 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 into p dot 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 into n, क्योंकि एन बड़ा है तो पी आ जाएगा उस केस में, तो वो factorial of n mod p zero ही हो जाएगा। बट हो सकता था कि ये जो पी वाली टर्म्स होंगी या पी के जो मल्टीपल्स होंगे वो कैंसिल हो जाए and factorial of n mod p zero ना हो, क्योंकि हो सकता है factorial of n minus r या फैक्टोरियल ऑफ are से पी की जो टर्म्स होंगी वो कैंसिल हो जाए एंड फाइनल रिजल्ट में जीरो ना आए आपका। तो इस केस में अगर p is less than n होगा तो आप ये नहीं कर पाओगे, अगर पी बड़ा है एन से फिर ये आप चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो अब हम विल्सन थ्योरम देखते हैं। तो विल्सन थ्योरम क्या बोलता है कि अगर एक पॉजिटिव इंटीजर एन दिया है तो वो प्राइम है if and only if n minus one factorial is congruent to minus one mod n, या फिर n minus one factorial is congruent to n minus one mod n। दोनों स्टेटमेंट्स इक्विवेलेंट ही हैं, माइनस वन हो या एन माइनस वन हो, दोनों सेम ही होती हैं। यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ लिखा हुआ है। इफ एंड ओनली का इफ मतलब अगर ये है तो प्राइम होगा एंड अगर प्राइम है तो ये होगा। तो इफ एंड ओनली इफ का मतलब होता है रिवर्सिबल। तो यानी कि अगर वो नंबर प्राइम है तो n minus one factorial is congruent to n minus one mod n, and अगर n minus one factorial is congruent to n minus one mod n है तो वो नंबर प्राइम है। अब इसको दूसरे शब्दों में हम ये भी बोल सकते हैं कि n minus one factorial is one less than a multiple of n, है ना, क्योंकि n minus one factorial is congruent to n minus one mod n, तो one less than a multiple of n है, है ना। तो अब इसको एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे अगर 101 एक प्राइम नंबर है तो हम इमीडिएटली हमने कंक्लूड कर सकते हैं कि 100 factorial is equal to 101 times k minus one for some integer k।
एंड एक और इसका इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन जो निकल के आती है वो ये भी होती है कि अगर मान लो आपको 25 फैक्टोरियल मॉड 29 कैलकुलेट करना है तो हम इसको विल्सन थ्योरम से थ्रू निकाल सकते हैं कि हमें पता है 28 फैक्टोरियल इज़ माइनस वन है ना, क्योंकि 29 एक प्राइम नंबर है, तो 28 factorial is congruent to minus one mod twenty nine. तो अब यहाँ पे एक्स्ट्रा नंबर कौन कौन से आ रहे हैं, 26, 27, 28। तो यहाँ पे अगर मैं इनके इन्वर्स से मल्टीप्लाई कर दूँ माइनस वन को तो जो मेरे पास आंसर आएगा वो 25 फैक्टोरियल मॉड 29 आएगा। इसी क्वेश्चन को अभी हम नेक्स्ट वीडियो में कोड करके भी देखेंगे, इसका भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बस अभी के लिए ये देख लो जो जो एक्स्ट्रा नंबर्स होंगे फैक्टोरियल्स में, कि अभी हमें तो 28 फैक्टोरियल के रिस्पेक्ट में आंसर पता है, तो 26, 27, 28 ये जो एक्स्ट्रा तीन नंबर आए उनका जो इफेक्ट होगा वो हमें रिवर्स करना होगा, यानी कि उसके इन्वर्स से मल्टीप्लाई करना होगा। तो I hope आपको विल्सन थ्योरम और फर्माट थ्योरम समझ आ गई हो। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन करेंगे एंड हम मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। बाय।